Hello foodies, welcome back to cumin curry. आज मैं आप सभी के साथ मेरी वन ऑफ फेवरेट दाल की recipe शेयर करने वाली हूँ, जो कि साबुत masoor dal की recipe है। यहाँ पे मैंने आधा कप के जितना साबुत masoor dal लेके रखी है, इसमें करीबन चार लोगों के लिए दाल बन के तैयार हो जाएगी। इस कटोरी में दोस्तों टू टेबल स्पून के जितना फाइनली चॉप किया हुआ लहसुन है और एक बड़ी प्याज को रफली चॉप करके रखा है। यहाँ पे जो आपको पेस्ट दिख रहा है, इसमें एक प्याज, दो हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में बारह से पंद्रह कलियाँ लहसुन की हैं, तो इसका मैंने पेस्ट बना लिया है। दाल को अच्छे से एक बार धो लें, फिर उसके बाद एक कुकर में आपको टू टेबल स्पून के जितना कोई भी कुकिंग ऑयल डालना है या फिर आप घी में भी बना सकते हैं। घी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस दाल का, तो आप घी में भी बना सकते हैं। तो जब तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उस पॉइंट पे मैंने धुली हुई दाल डाल दी। मैं हमेशा थोड़ा सा भूनना प्रेफर करती हूँ अपनी दाल को, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है दाल का। एक बार आप ये वाला स्टेप करके देखिएगा या फिर बिल्कुल इसी तरीके से दाल बना के देखना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मेरी तो ये वन ऑफ फेवरेट दाल है, बहुत ही सिंपल है, इसके साथ किसी भी सब्ज़ी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि हम थोड़े से मसालों के साथ बना रहे हैं और घर में बन रहा है तो इसीलिए हम कम तेल मसाले यूज़ कर रहे हैं। तो बहुत ही हेल्दी recipe है ये। दाल को निकाल लें, तीन से चार मिनट के लिए ही भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना। अब वापस से कुकर में टू टेबल स्पून के जितना घी तेल आप जो भी यूज़ करना चाहें वो डालें। इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और एक बड़ी इलायची जाएगी और साथ ही में वन टेबल स्पून के जितना चॉप किया हुआ लहसुन जाएगा। जब लहसुन थोड़ा सा ब्राउन होना शुरू हो उस पॉइंट पे हम इसमें लगा देंगे वन टीस्पून ज़ीरे का तड़का। जब ज़ीरा चटकने लगे उस पॉइंट पे हम ऐड कर देंगे जो हमने एक प्याज को रफली डाइस करके रखा है वो। दोस्तों हर recipe में जो कुकिंग टाइम होता है या मसालों को भूनने का टाइम होता है या, या फिर प्याज या लहसुन को पकाने का तरीका होता है वो अलग होता है क्योंकि वो recipe के अकॉर्डिंग होता है। जैसे चाइनीज़ वेजिटेबल्स अगर मैं बनाती हूँ तो मैं आपको बोलती हूँ कि प्याज को ट्रांसलूसेंट रखें, क्रंच बना रहना चाहिए। लेकिन जैसे जो इंडियन recipes हैं, मसाले वगैरह जिसमें अच्छे से भूनने होते हैं, उसमें अधिकतर आपको प्याज को हल्का सा ब्राउन करना होता है, लहसुन को भी ब्राउन करना होता है। तो हर recipe की अलग रिक्वायरमेंट होती है, कुकिंग टाइम अलग होता है चीज़ों को पकाने का। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखने वाली हैं। जब प्याज थोड़ा सा ब्राउन होना शुरू हो उस पॉइंट पे मैंने इसमें ऐड कर दिया हाफ टी स्पून के जितना हींग का तड़का। मुझे हींग का फ्लेवर बहुत पसंद है तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ऐड किया है, बाकी आप वन बाई फोर टी स्पून के जितना भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया जो हमने पेस्ट बना के रखा था लहसुन, प्याज और हरी मिर्ची और अदरक का वो। अब आपको गैस की फ्लेम कर देनी है एकदम धीमे, यानी कि लो फ्लेम पे इसको पकाना है। किसी भी recipe का जो एक्चुअल एसेंस होता है टेस्ट का, वो मसालों को भूनने के तरीके पे है कि आपने कितने अच्छे से भूना है। तो फ्लेम को धीमा कर दो, एकदम धीमी आंच पे इसको अच्छे से भूनना है आपको। यहाँ पे हाफ टी स्पून के जितना मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया। टू टेबल स्पून के जितना हमें धनिया पाउडर ऐड करना है। छोटे चम्मच से मैं ऐड कर रही हूँ तो मैंने करीबन चार बारी ऐड किया।
हमने इस recipe में दोस्तों बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज़ किया है तो मसाले भूनने के बाद जैसे मैं अक्सर बोलती हूँ कि तब पता चलता है कि साइड से तेल रिलीज़ होना शुरू हो जाए तो इट मीन्स मसाला डन हो गया है। बट इसमें जैसे हमने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है तो आपको नहीं दिखेगा। धनिया पाउडर के बाद दोस्तों मैंने हाफ़ टी स्पून के जितना गरम मसाला ऐड कर दिया और कलर के लिए जस्ट हाफ़ टी स्पून के ही जितना कश्मीरी मिर्च ऐड कर दिया। मेरे घर में लाल मिर्च बहुत ज़्यादा नहीं खाई जाती तो मैंने कश्मीरी मिर्च ऐड किया है जो बहुत ज़्यादा तीखा नहीं होता, बाकी कम्प्लीटली ऑप्शनल है। यहाँ पे मैंने दो टमाटर को चॉप करके ऐड कर दिया। टमाटर ऐड करते ही आपको इसमें नमक ऐड करना है। तो पूरी दाल में जितना आपको नमक चाहिए आप अंदाजे से ऐड कर सकते हैं। ये ऐड करने से इस पॉइंट पे जो आपने टमाटर ऐड किए हैं उनको गलाने में काफ़ी मदद मिलती है, आपका कुकिंग टाइम बचता है। तो ये थी आज की टिप। जब भी टमाटर ऐड करें, नमक उसी पॉइंट पे ऐड करें तो इससे टमाटर फटाफट गल जाते हैं। धीमी आंच पे आपको इसको भी गलाना है। आप तीन से चार मिनट में नोटिस करोगे कि टमाटर सॉफ्ट होने लगे हैं। जैसे मैंने चॉप करके टमाटर डाले, आप टोमेटो प्यूरे भी डाल सकते हो या फिर इनका पेस्ट बना के भी डाल सकते हो, तो दोनों ही तरीके से अच्छा बनता है। ये देखिए टमाटर गलने शुरू हो गए हैं, बट मैं इसको थोड़ी देर के लिए ढक दूंगी एकदम धीमी ही आंच पे तीन से चार मिनट के लिए, ताकि और अच्छे से ये गल जाएं। ये देखिए हमारे टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। आपको बहुत ज़्यादा मसाले या फिर तेल नहीं दिख रहा होगा। बहुत ही सिंपल हेल्दी recipe है, आप डेली बेसिस पे अपनी रेगुलर डाइट में ये इंक्लूड कर सकते हो। टमाटर गल चुके हैं। इस पॉइंट पे हमें ऐड कर देना है जो हमने दाल भून के रखी है वो। इसे अच्छे से मिलाएंगे क्योंकि दाल को हमने एक बार ऑलरेडी भून के रखा है तो बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है इस पॉइंट पे। और इसमें अंदाजे से आपको पानी ऐड करना है। मैंने करीबन ढाई कप के जितना पानी ऐड किया था इसमें। तो आपको जितना भी गाढ़ा पतला जैसे भी कंसिस्टेंसी चाहिए हो दाल की, आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और आपको इसको एकदम आ, मतलब मीडियम लो फ्लेम पे करीबन पाँच से छः सीटी आने तक पकाना है ताकि दाल एकदम अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पे मैंने करीबन ढाई कप के जितना ये पानी ऐड कर दिया। नमक हम ऑलरेडी ऐड कर चुके हैं, बस इसको कवर करके धीमी आंच पे फाइव टू सिक्स विसल तक हम इसको पकाएंगे। शुरुआत की पहली सीटी आपको हाई फ्लेम पे दिलानी है, लेकिन उसके बाद की जो चार पांच सीटियाँ हैं वो आपको मीडियम लो फ्लेम पे ही दिलानी है ताकि दाल एकदम अच्छे से गल जाए। और जैसे पाँच छः सीटी आपने दिला ली, फिर उसके बाद आपको गैस की फ्लेम कर देनी है बंद, और जब तक कुकर में से अपने आप पूरा का पूरा प्रेशर ना निकले आप कुकर ना खोलें।
जब प्रेशर एकदम अच्छे से निकल जाए तो आप उस पॉइंट पे कुकर को खोलें। अगर आप पहले खोल देंगे तो मे बी दाल अच्छे से ना पके, तो प्रेशर पूरा निकलने का वेट करना है आपको। और एक बार करछी की मदद से दाल को अच्छे से मिक्स कर देना है, मतलब घोट देना है ताकि दाल और अच्छे से मैश हो जाए आपस में और एकदम अच्छे से गल जाए। आप देख सकते हैं हमने पाँच से छः सीटियाँ दिलाई और एकदम अच्छे से पक चुकी है। अब यहाँ पे हम तड़का लगा रहे हैं वापस से। बाकी ये वाला स्टेप कम्प्लीटली ऑप्शनल है, वो दाल ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी है, लेकिन थोड़ा सा तड़का आप लगाओगे तो दाल और ज़्यादा टेस्टी बन जाएगी। तो मैंने टू टेबल स्पून के जितना घी लिया है, जिसमें मैंने दो छोटे सूखे लाल मिर्च डाले और टू टेबल स्पून के जितना चॉप किया हुआ लहसुन डाला। तड़के में हमेशा लहसुन को थोड़ा सा हम ब्राउन करते हैं, तो आप इस पॉइंट पे दाल ना ऐड करें, इसको ब्राउन होने तक का वेट करें। आप इसी पॉइंट पे इसमें रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, इसमें दाल का बहुत अच्छा कलर आ जाता है। बट जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरे घर पे बहुत ज़्यादा रेड चिली पाउडर का इस्तेमाल नहीं होता, तो मैंने नहीं ऐड किया है। अब बस जैसे ही लहसुन थोड़ा सा ब्राउन हो उस पॉइंट पे मैंने इसमें दाल ऐड कर दी और आपकी ये दाल बिल्कुल रेडी है। आप इसको चपाती के साथ एंजॉय कर सकते हैं, चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बस मेरी एक रिकमेंडेशन है कि जब भी आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खाएं, एक चम्मच घी ऊपर से ज़रूर डालें, क्योंकि इस दाल पे घी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने इसे सर्व कर लिया है चावल के साथ। आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी है, बहुत कम तेल मसालों के साथ बन के तैयार हो गया और झटपट है। इसके साथ आपको किसी भी तरीके की सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, अगर आज की recipe आप सभी को यूज़फुल लगी हो तो इसी तरीके की और भी recipes देखने के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं अभी तक, यानी कि सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फटाफट कर लें, क्योंकि डेली बेसिस पे मैं कोई ना कोई इस तरीके की यूज़फुल recipe डालती रहती हूँ अपने youtube channel पे। और साथ ही मैं सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन दिया हुआ है, यानी कि घंटी जैसा साइन, उसे याद से प्रेस करेगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिले। और इसी के साथ दोस्तों, cumin curry का फेसबुक इंस्टा पेज भी फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पे मैं खाने से ही रिलेटेड बहुत सारे टिप्स वगैरह शेयर करती रहती हूँ, फ़ोटोज़ वगैरह शेयर करती रहती हूँ, तो उसे भी फॉलो करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।